Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है और आज हम करने जा रहे हैं worksheet नंबर 16। यह class 8 Hindi के कबीर की साखियाँ लेकर आपके सामने आया है। तो आज की worksheet में हमें कबीर की साखियों को पढ़ना है। इससे पहले भी हम कबीर की साखियों के बारे में दो worksheet पढ़ चुके हैं, तो यह तीसरी होगी। तो सबसे पहले हम यह जान लें कि अब तक हमने कबीर दास जी की चार साखियाँ हम कबीर दास जी की चार साखियाँ पढ़ चुके हैं, जिनमें उन्होंने जीवन से जुड़े आचरण, व्यवहार और आदर्शों की चर्चा की है। आज हम कबीर की साखियाँ से इस पाठ की अंतिम साखी को समझने का प्रयास करेंगे। आइए पढ़ते हैं। बच्चों, कबीर दास का हमारे समाज में बहुत ही ऊंचा महत्व है और ऊंचा दर्जा है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि अब तक जितने भी निर्गुण संत हुए हैं, निर्गुण संत मैंने सारे worksheet में बताया है कि कुछ लोग भगवान को मूर्त रूप में पूजते हैं, मतलब भगवान के ऐसे हाथ होंगे, ऐसे पैर होंगे, ये पहनावा होगा, भगवान ऐसा दिखते हैं, वैसा दिखते हैं, मतलब कि उनको कोई स्वरूप मानकर पूजते हैं। और निर्गुण जो होते हैं वह भगवान का कोई भी स्वरूप नहीं मानते, वह ऐसा मानते हैं कि भगवान सारे रूप में है, इस सृष्टि के एक एक कण में भगवान है, भगवान का कोई रूप नहीं होता, वो एक शक्ति होती है जो हम में, आप में, सब में। तो कबीरदास भी ऐसा ही मानते थे और वह जीवन की सच्चाइयों से, मतलब जीवन की सच्चाइयों सत्य के पथ पर चलकर भगवान को प्राप्त करने की सीख दिया करते थे। और उनकी बहुत सी ऐसी साखियाँ हुई हैं जो कि आज भी उदाहरण के तौर पर दृष्टांत के रूप में पेश की जाती हैं कि इस तरह से कबीरदास के अनुसार हमें किसी के साथ व्यवहार करना चाहिए। जैसे उन्होंने बहुत बार कहा है कि बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। तो इस तरह की बहुत सारी बातें कबीरदास ने कही हैं। तो सबसे पहले अब हम थोड़ी सी कबीरदास के बारे में भी पुनः एक बार जान लें, क्योंकि पीछे की भी worksheet में कबीरदास की चर्चा की गई है, तो आप पीछे की worksheet भी देख सकते हैं। इससे पहले कबीरदास की चार साखियों का वर्णन उसमें किया जा चुका है और ये पांचवी साखी होगी और कहा जा रहा है कि ये आपके पाठ की अंतिम साखी है। और तो पांचवी साखी में जानने से पहले हम कबीरदास के बारे में पुनः एक बार जान लेते हैं कि कबीरदास का जन्म संवत 1455 मतलब और सन तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ था। तो एक बार मैं संवत और सन को विस्तार से बता दूं कि विक्रम संवत जो विक्रमादित्य ने चलाया था वह ईसा सन शुरू होने से पहले, ईसा सन जो पहले साल से शुरू हुआ था, तो इसके ईस्वी सन मतलब ईसा मसीह के जन्म से संतावन वर्ष पहले विक्रम संवत की शुरुआत राजा विक्रमादित्य ने की थी। तो इसलिए विक्रम संवत हमारे जो ईस्वी सन है उससे संतावन वर्ष पहले की समय का समय बताता है। जैसे मान लीजिए आप यहाँ देख रहे हैं कि 1455 में संवत 1455, संवत 1455 है यहाँ, और ईस्वी है कितना तेरह सौ अंठानवे। तो आप इसमें घटा कर देखिए तो ये होगा सात और फिर ये हो जाएगा पाँच, बाकी कट जाएगा, मतलब संतावन। तो आप देख रहे हैं ना कि इससे ये संतावन साल पहले का समय है, मतलब भारतीय क्षेत्र में समय की गणना संवत के रूप में संतावन साल पहले ही, ईसा सन के संतावन साल पहले ही शुरू हो चुकी थी। तो आप समझ सकते हैं कि हमारी जो उस समय की संस्कृति थी वो कितनी आगे थी। आज भले ही हम पाश्चात्य जगत का अनुसरण करें, लेकिन पाश्चात्य जगत भी पहले कभी हमारा अनुसरण करता था और आज भी करता है। आज भी लोग भारतीय संस्कृति को जानने के लिए हमारे जो सांस्कृतिक नगर हैं, जैसे आप बनारस में देख लीजिए, वाराणसी में देख लीजिए, कलकत्ता में देख लीजिए, फिर से दक्षिण भारत के बहुत से शहरों में देख लीजिए, तो विदेशी लोग आकर हमारी संस्कृति को आत्मसात करते हैं और उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो इसी तरह से इसमें बताया गया है कि कबीर दास का जन्म संवत 1455 और ईस्वी तेरह सौ अंठानवे में हुआ था। तो आप इस बात को हमेशा याद रखिएगा कि चौदह सौ पचपन और तेरह सौ अंठानवे क्यों कहा जा रहा है, मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया। जनश्रुति के अनुसार, मतलब लोगों के द्वारा कहे अनुसार, उनका जन्म एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था। मतलब कबीरदास का जन्म एक विधवा ब्राह्मणी थी और उसके गर्भ से हुआ था, जिस उसने मतलब विधवा ब्राह्मणी ने लोक लाज के भय से उन्हें त्याग दिया। तो विधवा को पुत्र होना समाज में एक गलत संदेश जाएगा, तो इस लोक लाज से कि समाज क्या कहेगा, उसने उसे त्याग दिया और उसे किसी एक तालाब के पास रख दिया। और एक जुलाहा दंपति, जुलाहा मुसलमानों में एक जाति होती है, तो जुलाहा दंपति मतलब उस जाति के पति और पत्नी, दंपति का मतलब होता है दोनों, पति पत्नी दोनों। तो दुलाहा जुलाहा दंपति को वे लहरतारा, लहरतारा एक जगह है, तो लहरतारा नामक तालाब के किनारे पड़े हुए मिले, जिसने उनका लालन पालन किया। तो इन लोगों ने ही मतलब जुलाहा दंपति ने लालन पालन किया।
वही कबीर के माता पिता कहलाए और इनके नाम नीमा और नीरू थे। मतलब कि जो जुलाहा दंपति थे तो एक का नाम नीमा था और दूसरे का नाम नीरू था। इन लोगों ने ही कबीरदास का लालन पालन किया। मतलब जन्म से ये हिंदू थे और पालन से मुसलमान हुए। इनकी मृत्यु 120 वर्ष की आयु में संवत 1575। यहाँ फिर देख लीजिए कि यहाँ दो डेट की बात की गई है, संवत 1575 और ईस्वी 1518 में मगहर में हुई थी। तो आपको मैं बार बार पीछे के worksheet में ही बताया हूँ कि कबीरदास का जन्म अगर पूछा जाए तो आप लहर तारा याद रखेंगे और कबीरदास की मृत्यु अगर पूछी जाए तो मगहर याद रखेंगे। कबीरदास का जन्म लहर तारा में हुआ था और कबीरदास की मृत्यु मगहर में हुई थी और इनकी मृत्यु 1518 ईस्वी में और 1575 ईस्वी सन में विक्रम संवत में हुई थी। तो ये थी कबीरदास की परिचय। और इसके बाद अब हम worksheet में दिए गए दोहा पर आते हैं, साखी पर आते हैं। तो यहाँ साखी जो है यह इसमें दिया गया है कि जग में वैरी कोई नहीं जो मन शीतल होए। कबीरदास का कहना है कि अगर आपका मन शीतल है तो इस जगत में कोई आपका दुश्मन नहीं है। या आपा को डार दे दया करे सब कोई। आप अपने आपा को डाल दीजिए, आपा मतलब अहंकार को त्याग दीजिए और सब लोगों पर दया कीजिए तो आपका कोई भी दुश्मन इस संसार में नहीं होगा। तो यहाँ इसका भावार्थ भी कह रहा है कि इन पंक्तियों में कबीरदास जी कहते हैं कि जिसका मन शांत और शीतल है उसका संसार में कोई से वैरी या शत्रु नहीं होगा। यदि मनुष्य अपने अहंकार का त्याग कर दे तो हर कोई एक जीव के प्रति समान रूप से दया भाव रखे। इसलिए मनुष्य को संसार में अहंकार और स्वार्थ की जगह मित्रता और दया भाव फैलाने चाहिए। इसके बाद इसमें कुछ प्रश्न दिए गए हैं कि ऊपर दी गई साखी और इसके भावार्थ को समझकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखे। तो इसका पहला प्रश्न है, प्रस्तुत पंक्तियों के अनुसार मनुष्य किस प्रकार दूसरों को अपना वैरी या शत्रु बना लेता है। दूसरा प्रश्न है, दया भाव से आप क्या समझते हैं। तीसरा प्रश्न है, इस साखी से हमें क्या सीख मिलती है। और चौथा प्रश्न एक गतिविधि है कि कबीर की साखियों में से आपको सबसे अच्छी साखी कौन सी लगी और क्यों, लिखिए। तो चलिए अब इन प्रश्नों का उत्तर लिखते हैं। यहाँ पहला प्रश्न दिया गया है कि प्रस्तुत पंक्तियों के अनुसार मनुष्य किस प्रकार दूसरों को अपना वैरी या शत्रु बना लेता है। तो उत्तर है, प्रस्तुत पंक्तियों के अनुसार मनुष्य अहंकार और स्वार्थ से दूसरों को अपना बैरी या शत्रु बना लेता है। उसके बाद है प्रश्न दो, जिसमें कि दिया गया है कि दया भाव से आप क्या समझते हैं। तो इसका उत्तर है, मनुष्य का अपने अंदर के अहंकार का त्याग कर देना तथा सामने वाले की गलतियों को क्षमा कर देना ही दया भाव है। और प्रश्न तीन है, इस साखी से हमें क्या सीख मिलती है। तो इसका उत्तर है, इस साखी से हमें सीख मिलती है कि मनुष्य को संसार में अहंकार और स्वार्थ की जगह मित्रता और दया भाव फैलाने चाहिए। उसके बाद प्रश्न चार है और यह एक गतिविधि है कि कबीर की साखियों में से आपको सबसे अच्छी साखी कौन सी लगी और क्यों, लिखिए। तो इसका उत्तर है कि कबीर की साखियों में मेरी सबसे प्यारी साखी है कबीर घास ना निंदिए जो पाऊँ तली होई, उड़ी पड़े जब आँखी में खड़ी दुलेही होए। इसका मतलब यह होता है कि कबीरदास का कहना है कि अपने पाँव के नीचे पड़े उस घास को की भी निंदा मत कीजिए और उसको कमज़ोर मत समझिए, क्योंकि वह भी जब घास का छोटा तिनका आँख में पड़ जाता है तो बहुत कष्ट देता है। इसलिए सबको आप सम्मान दीजिए और सबके साथ बराबरी का व्यवहार कीजिए। तो इस साखी से समाज में समानता के भाव आएंगे और लोगों के बीच स्नेह बढ़ेंगे। तो इस तरह से आपके इस worksheet के सारे प्रश्न हो गए और आपने पूरी worksheet देखी। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट worksheet में। Thank you.